हेलो एवरीवन, आज हम लोग बात करने जा रहे हैं सी स्कैनिंग शेड्यूलिंग के बारे में। हम लोग इस पर क्वेश्चन करेंगे और समझेंगे c-scan scheduling क्या है। क्वेश्चन दे रखा है हम लोग के पास, गिवन है, क्या दे रखा है, अ डिस्क कंटेन 200 ट्रैक, 0 से कहाँ तक, 199 तक। Request contain track number 82, 170, 43, 140, 24, 16, 190। और हमको क्या दे रखा है, गिवन क्या है, करंट पोजीशन किस गिवन है, हेड की कितनी है, 50 हम, हम लोग को करंट पोजीशन गिवन है। और क्या कैलकुलेट करना है, total number of track calculate करना है, movement by head wing, read and write head wing, total number of क्या करना है हम लोग को कैलकुलेट करना है, total number of track movement by the read and write track head wing. ठीक, तो चलिए सॉल्व करते हैं। एक ट्रैक दे रखी है हम लोग को, कहाँ से, 0 से दे रखी है 199 के, और हम लोग को करंट पोजीशन दे रखा है। करंट पोजीशन क्या है, गिवन हम लोग क्या दे रखा है, वन, ओ करंट पोजीशन गिवन है 50, करंट पोजीशन हम लोग को गिवन है। तो करंट पोजीशन जो होगी 50 यहाँ होगी। ठीक, हम लोग ने स्कैन में देखा था कि अगर हम लोग एक डायरेक्शन में मूव करेंगे तो हम लोग कहाँ तक जाएंगे, टिल लास्ट ट्रैक तक जाएंगे। तो सेम इसमें भी है, c-SCAN कहता है जिस भी डायरेक्शन में आप मूव करिए, चाहे वो इस डायरेक्शन मूव करिए, चाहे आप इस डायरेक्शन मूव करिए। मान लीजिए इस डायरेक्शन मूव करेंगे तो जो लास्ट ट्रैक तक हम लोग जाएंगे, move till last track. Last track क्या है हमारी, 199 लास्ट ट्रैक है हमारी। ठीक, इस डायरेक्शन में मूव करते हैं। अगर हम लोग इस डायरेक्शन में मूव करते हैं तो मूव टिल लास्ट ट्रैक, तो इस डायरेक्शन में आप देखिए हमारी लास्ट ट्रैक क्या है, 0 है, लास्ट ट्रैक जीरो है। बट हम सी, अभी हम बात करते हैं c-SCAN की बात कर रहे हैं। हम लोग ने स्कैन में देखा था सिंपल, अगर हम इस डायरेक्शन में जाते हैं, जो भी हम लोग को जो गिवन है उसमें हम लोग विजिट करते हुए जाते हैं लास्ट ट्रैक तक। उसके बाद जो इस डायरेक्शन में मूव करते हैं, यहाँ से मूव करेंगे, इस डायरेक्शन में हम लोग मूव करते थे। बट c-SCAN में है जिस भी डायरेक्शन में मूव करेंगे टिल लास्ट तक मूव करेंगे, उसके बाद फिर एक टिल लास्ट तक मूव करेंगे, उसके बाद ही हम लोग वैल्यू को विजिट करेंगे। ठीक, इसको सॉल्व करते हैं, समझते हैं क्या है। 50 से स्टार्ट करते हैं क्योंकि हम लोग को करंट पोजीशन 50 दे रखा है। अब 50 से स्टार्ट करते हैं। 50 के बाद क्या आता है, यहाँ देखिए हम लोग को रिक्वेस्ट नंबर दे रखे हैं, गिवन है। ये हम लोग क्या है, रिक्वेस्ट जो हमारे कंटेंट ट्रैक गिवन है। 50 के बाद क्या है, 50 के बाद 82 पे हम लोग मूव करेंगे। 50 से मूव किए हम लोग कहाँ पे, 82 पे। 82 यहाँ होगा, 82, तो हम लोग ने 82 पे हम लोग मूव कर लिया। उसके बाद कहाँ मूव करेंगे हम लोग, इसमें देखिए रिक्वेस्ट ट्रैक में 140 पे मूव करेंगे, ठीक। तो हम लोग ने 140 पे मूव किए, यहाँ पे हम लोग को 140 मिल गया, ठीक। उसके बाद क्वेश्चन में देखेंगे क्या है, 140 के बाद 170 पे जाना है, तो 170 यहाँ होगा, 170 पे मूव करेंगे हम लोग टिल यहाँ तक, 170 मिल गया हम लोग को। अब देखेंगे कहाँ पे 190 में मूव करना है, तो यहाँ से जाएंगे 1, यहाँ हमको क्या मिलेगा, 190 मिलेगा। तो हम लोग 190 पे पहुँच गए। मैंने आपको बताया था जिस भी डायरेक्शन मूव करेंगे क्या करेंगे, c-SCAN हो चाहे स्कैन हो, जिस भी डायरेक्शन में मूव करेंगे हम लोग कहाँ तक जाएंगे, लास्ट तक जाएंगे, टिल लास्ट तक हम लोग मूव करेंगे। तो हम लोग लास्ट तक ट्रैक मूव करेंगे तो कहाँ पहुँच गए हैं, 199 हमारा क्या है, लास्ट ट्रैक है। तो ये हम लोग का लास्ट ट्रैक है, ठीक। आप लोग कुछ सोच रहे होंगे, दिमाग में क्वेश्चन आ रहा होगा कि हम लोग 50 82 क्यों लिखा, क्योंकि 50 82 इसलिए लिखा क्योंकि ये हमारा 50 करंट पोजीशन है। उसके बाद क्या ग्रेटर नंबर लेंगे, जो 50 से ग्रेटर नंबर लेंगे जो हम क्वेश्चन में दे रखे होंगे जहाँ पे, उसके ग्रेटर नंबर चूज़ करेंगे, उससे उससे बड़ा चूज़ करेंगे, उसके बड़ा चूज़ करेंगे, उसको विजिट करते जाएंगे, ठीक। अगर हम लोग इस डायरेक्शन मूव करते हैं तो आप हम लोग 50 से जो छोटा होता है उसको करते हैं, फिर जो जो वैल्यू आती, मान लीजिए 50 से छोटा क्या है क्वेश्चन में देखिए 43 है, तो यहाँ 43 आता, फिर जानते हैं 43 आता, फिर उससे छोटा लेते हैं, फिर उससे छोटा लेते हैं, फिर छोटा लेते हैं, विजिट करते जाते हैं, फिर तब भी यहाँ पे हम लोग लास्ट ट्रैक तक मूव करते हैं। अब बात करते हैं हम लोग लास्ट ट्रैक तक आ गए हैं, ठीक। अब देखिए सी c-SCAN को भूल जाइए, c-SCAN में भूल जाइए। स्कैन की बात करते थे हम लोग, इस जो स्कैन में क्या करते थे हम लोग, जब इधर से मूव करते थे जो भी छोटा ट्रैक है वो हम लोग विजिट करते जाते थे। बट सी ट्रैक में ऐसा नहीं है, c-SCAN में ऐसा नहीं है। c-SCAN में क्या, यहाँ तक मूव किए लास्ट आखिरी तक, तो यहाँ से क्या करेंगे, फिर मूव करेंगे कहाँ तक, सबसे छोटे ट्रैक तक। इस ट्रैक से मूव करेंगे कहाँ तक, सबसे छोटे ट्रैक तक मूव करेंगे।
हम लोग ने कहाँ मूव कर लिए हैं, सबसे छोटे ट्रैक के जीरो तक हम लोग ने मूव कर लिया। बट अभी जो हमारे पास वैल्यू क्या बची है, हमारे पास क्या बची है, देखिए फोर्टी थ्री बची है, ट्वेंटी फोर बची है और सिक्सटीन बची है। अब हम लोग जीरो से ट्रैक स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टार्ट करेंगे, जीरो से स्टेप स्टार्ट करेंगे। जीरो से सबसे बड़ी वैल्यू क्या आएगी, जीरो से बड़ी वैल्यू क्या आएगी, इसमें देखिए सिक्सटीन मिल रहा है जीरो से बड़ी। इस क्वेश्चन में देखिए सिक्सटीन मिल रही वैल्यू, तो हम लोग सिक्सटीन पे मूव करेंगे। हम लोग यहाँ मार्क कर देंगे क्या, सिक्सटीन विजिट। ठीक, अब देखिए सिक्सटीन से क्या बड़ी वैल्यू है, सिक्सटीन से बड़ी क्या वैल्यू है, ट्वेंटी फोर लिया है, ट्वेंटी फोर है तो हम लोग को क्या मिलेगा, ट्वेंटी फोर यहाँ मिलेगा। तो ट्वेंटी फोर मूव कर देंगे तो हम लोग को ट्वेंटी फोर मिल गया। तो ट्वेंटी फोर हम लोग को यहाँ पे इस पॉइंट पे मिल गया। उसके बाद कौन सी वैल्यू बची, फोर्टी थ्री वैल्यू बची। तो फोर्टी थ्री ट्वेंटी फोर के बाद कौन सी वैल्यू बची, फोर्टी थ्री मिली, तो फोर्टी थ्री, फोर्टी थ्री यहाँ पे आएगा। ठीक, तो हम लोगों ने मूव किया फोर्टी थ्री की ओर और ये हमारा ट्रैक को विजिट किया। अब देखिए कोई और वैल्यू बची, नहीं बची, सारी वैल्यू हम लोग ने विजिट कर लिया। ठीक, ये हमारा यहाँ तक लास्ट ट्रैक है। अब हम क्या निकालेंगे, टोटल नंबर ऑफ ट्रैक निकालेंगे। टोटल नंबर ऑफ ट्रैक क्या निका-, कैसे निकालेंगे, आपको या तो आप लॉन्ग वे कर सकते हैं, लॉन्ग मेथड कर सकते हैं। लॉन्ग मेथड क्या है, eighty two minus fifty plus forty two minus eighty two plus one seventy minus forty one forty plus one ninety minus one seventy plus one ninety nine minus one ninety, इस तरह निकाल सकते हैं आप। या तो सिंपल वे क्या है सबसे बढ़िया, देखिए फिफ्टी से हम लोग ने मूव किया, लास्ट ट्रैक कहाँ तक गए, वन नाइन्टी नाइन। एक डायरेक्शन में देखिए, इस डायरेक्शन में मूव किए तो लास्ट ट्रैक कहाँ तक गए, वन नाइन्टी तक। तो क्या करेंगे, वन नाइन्टी नाइन माइनस फिफ्टी, ठीक, प्लस ये हमारा ट्रैक कवर हो गया। अब देखिए वन नाइन्टी नाइन से मूव किया कहाँ, कहाँ तक, किस इस डायरेक्शन में मूव किया कहाँ तक, जीरो तक। तो वन नाइन्टी नाइन माइनस जीरो, ठीक, प्लस फिर हम लोग ने जीरो से मूव किया वन फोर्टी थ्री की ओर, तो फोर्टी थ्री माइनस जीरो। अब ये सोच रहे होंगे हम लोग ने जीरो माइनस फोर्टी थ्री क्यों लिखा, अगर ये करते तो वैल्यू क्या आ जाती, माइनस में वैल्यू आ जाती, इसीलिए हम लोग ने लिखा फोर्टी थ्री माइनस जीरो। तो इस, इसको कैलकुलेट करेंगे तो वैल्यू क्या आएगी, थ्री नाइन्टी वन। ये हमारा क्या आएगा, टोटल नंबर ऑफ ट्रैक, ये हमारा आंसर आ गया। आप चाहें इसको और तरीके से कैलकुलेट कर सकते हैं, कैसे, ये इजी वे है आपको बताया। और एक वे क्या है, क्या करेंगे, ये देखिए फिफ्टी से हम लोग ने मूव किया कहाँ, एट्टी टू की ओर, तो क्या करेंगे eighty two minus fifty plus फिर एट्टी टू से मूव किया वन फोर्टी, तो फिर वन फोर्टी माइनस एट्टी टू, फिर प्लस करेंगे वन सेवेंटी माइनस वन फोर्टी, फिर वन सेवेंटी से मूव किया वन नाइन्टी की ओर तो plus one ninety minus one seventy, फिर वन नाइन्टी से वन नाइन्टी नाइन के मूव किया तो हम लोग निकाल देंगे plus one ninety nine to zero one ninety, ठीक। अब यहाँ तक मूव कर लिया हम लोग ने, ये हमारा इतना ट्रैक हुआ, इस वे का ट्रैक हुआ। उसके बाद हम लोग ने कहाँ मूव किया, वन नाइन्टी से जीरो की ओर, तो वन नाइन्टी से जीरो के मूव किया, ठीक। फिर क्या कर देंगे, प्लस यहाँ तक मूव कर लिया हम लोग ने इस डायरेक्शन में, ठीक, सॉरी वन नाइन्टी, वन नाइन्टी नाइन से मूव किया कहाँ, ना, जीरो की ओर, ठीक हो गया। उसके बाद जीरो से मूव किया सिक्सटीन की ओर, मतलब सिक्सटीन माइनस जीरो प्लस, फिर सिक्सटीन से ट्वेंटी फोर मूव किया तो twenty four minus sixty ओ माइनस सिक्सटीन प्लस, फिर ट्वेंटी फोर से मूव किया वन फोर्टी थ्री की ओर, देखो ट्वेंटी थ्री से मूव किया कहाँ, वन फोर्टी थ्री की ओर, तो forty three minus twenty four, तो इसको कैलकुलेट कर लेंगे तो वैल्यू आंसर जो आएगा थ्री नाइन्टी वन आएगा। ये भी इस तरह भी कर सकते हैं आप, और ये सिंपल तरीका है, ये हमारा क्या है, इजी वे है वैल्यू को कैलकुलेट करने में। तो ये हमारा जो क्वेश्चन था क्या था, c-scan scheduling में बेस्ड था। Thank you everyone.